इसमें आपको YouTube चैनल कैसे बनाते हैं यह सिखाऊंगी, इसमें कोई भी इंवेस्टमेंट नहीं होता है, YouTube चैनल बनाने के लिए YouTube पर कोई पैसे नहीं देने होते हैं, in fact, every month, average more than 25 करोड पीपल use YouTube, it is recorded as most used search engine after Google, तो 93% लोग वीडियो के लिए आज के टाइम में YouTube का यूज करते हैं, और आने वाले समय में ऐसा देखा गया है कि इसका यूज भरता ही जा रहा है, और आने वाले समय में और भरता ही जाएगा, तो friends, आपको YouTube चैनल बनाने के लिए सबसे पहले तीन चीजों की जरूरत नमबर टू, मोबाइल, लैप्टॉप यानी PC, नमबर थ्री, Gmail तो आएए, अब हम जीमेल पर एकाउंट बनाना सीखते हैं, इसके लिए आप जीमेल की साइट पर जाएए, यहां पर आपको क्रियेट अकाउंट का ओप्शन नजर आरा है, उस पर आप किलिक की जिए, इसक जैसा कि मैंने इनफोर्मेशन एंट टेक्नलोजी टेस्ट डाला है, तो मेरी IDC नाम से शो होगी, इसके बाद आपको कोई भी पासफ़र्ट डालना है, इसको आपको किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है, जैसा कि मैं देख सकते हैं, मैंने यहां पर एक मैसेज आया है, चू इसके बाद यहां पर आपको से आपका फोन नॉम्र पूझेगा, तो जिस पोन आप पर अविलेबल हो, वो ही फोन आप नंबर आपको डालना है, जैसा कि मैं अपना फोन नंबर डाल रही हूं समय जो मेरे पास है, और इसके बाद मैंने Next पर क्लिक किया है इस पर क्लिक करते ही मेरे फोन पर एक OTP आजाएगा जो कि मुझे यहाँ पर डालना अगि मुझे फोन पर मिला है इसके बाद मैं क्लिक कर देबी जैसा कि आप देख सकते हैं पर क्लिक करते ही यहां पर उससे कुछ और चीज है जीमिल पूछ रहा है जैसे कि डे मन्त येर तो आप अपना डे मन्त येर जो आपको डालना है वो आप डालेगे मैं इधर डाल रही हूँ अपना डे मन्त और येर और जो भी चीज आप से पूछ रहा है सबको स्लेक करने के बाद फाइनल आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और इसके बाद येस आई एम इसके बाद आई एग्री जैसा कि मैं या क्लिक करती जा रही हूँ और ओके देखिए अब मेरा जीमिल एकाउंट बन चुका है इसके बाद आप यूट्यूब की साइट पर जाईए और वहां पर जो भी अभी जीमिल आईडे आपने बनाई है उसको डाल कर लॉग इन कर लीजिए इसके बाद यहाँ पर क्रियेट चैनल पर आप क्लिक करिए और जो भी आपको नेम डालना है चैनल का वो आप डालिए इसके बाद डालने के बाद आपका चैनल क्रियेट हो गया है आप देखोगे इधर आपको क्या-क्या लिखा हुआ मिलेगा होम वीडियोस प्लेलिस्ट चैनल डिसकरशन अब ऑउ इस तरह, इसका मतलब आपका चैनल क्लियेट हो गया और इसके बाद आपको कस्टुमाइज पर क् करना है इस पर क्लिक करने के बाद आप को जैसा कि आप यहां देख सकते हैं आप ब्रैंडिंग पर जाने के बाद आप यहां अपने चैनल की कोई भी बैनर इमेज और पिक्चर लगा सकते हैं जो कि आप लगाना चाहते हैं एक्जाम्पल के तौर पर मैं आपता रही हूँ, मैं देखिये, यहाँ पर क्या लगा रही हूँ, इन्फोर्मेशन एंड टेक्नलोजी अड़ा, यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट करके दिखा रही हूँ आपको, और डन का ओप्शन दवाते ही, आपकी बैना रिमेज फाइनल हो इसके बाद आपको चैनल के डैश्वोर्ट पर जाना है, और इसको पब्लिश कर देना है, पब्लिश पर किलिक करके, जैसा कि मैंने यहाँ पर कर दिया है, इसके बाद में बेसिक इंफॉर्मेशन पर जाऊंगी, जिसमें आपको अपने चैनल का डिस्क्रिप्शन देना है आप कुछ भी description दे सकते हैं, जैसे कि आप channel किस से related बना रहे हैं, क्या इसमें information देंगें, क्यों बना रहे हैं वगेरा वगेरा इस तरह से आप कुछ भी टाल सकते हैं, इसके बाद आपको एक URL दे दिया जाएगा, अच्छा, अब यहाँ पर आप देखी लिंक का जो option है, add link पर create कीजे, यहाँ पर आपको कोई भी social media से की site आपको डालनी है, जैसा कि अगर आप Facebook पर है, Twitter पर है, Instagram पर है, तो आप अपने चैनल को advertise करने के लिए उसका URL डाल सकते हैं, और उससे connect हो सकते हैं, अब इसके बाद नीचे आपको एक email ID डालनी है, जिससे भी आपके जो subscriber है जो देख रहे हैं, आपका चैनल लोग, उनको कोई message देना है, तो वो ही ID डाले है, जिस ID पर आपकी जो भी star tag बनी हुई है, वो ID डाल देजे, जिससे वो लोग आप से बात कर सके, इसके बाद आप पब्लिश कर दीजे, पब्लिश का option क्लिक करके, इसके बाद यहाँ पर बारत डेशवोट पर आप जाएगा, तो यह आपका चैनल डेशवोट आजाएगा, अब इसमें आपको क्या करना है, कैसे करना है, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको अपनी next वीडियो में दूंगी, तो जब तक बने रहे हैं मेरे चैनल के साथ, अगर आपको मेरी वीडिय आती है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, and don't forget to press bell icon button, so that you can never miss any update, or any update.